Okay guys, so hello friends, तो आज की वीडियो में कवर कर रहे हैं क्या S23 2024 में वर्थ बाइंग है और अब तो 2025 आने वाला है, तो क्या ये फ़ोन आपको ख़रीदना चाहिए? ठीक, तो ये कमेंट था, उसके ऊपर ये वीडियो मैं बन, बता रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो, कुछ चीज़ें हैं जो कि ना वर्थ, कुछ चीज़ें नोटिसेबल हैं जो कि सब चीज़ में फ़ोन में ना कॉमन होती हैं। तो जनरली होता क्या है, जैसे ये मेरा पुराना फ़ोन है, इसको अभी नौ साल हो चुके हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में ये दस साल कंप्लीट हो जाएंगे इस फ़ोन के। ये फ़ोन काफ़ी पॉपुलर था उस टाइम पे, Redmi 3S, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी चीज़ें, काफ़ी सारी चीज़ें मैंने इस फ़ोन से करी हैं। चैनल स्टार्ट मेरा पढ़ाई के टाइम पे, पूरा कॉलेज, तो बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, ठीक। अभी भी ये फ़ोन जो है ना, देखिए नो फिंगरप्रिंट, सात हज़ार साढ़े सात का कुछ था ये फ़ोन, तो उस टाइम पे ना ये फ़ोन अच्छा था और अभी भी ये फ़ोन काफ़ी हद तक चीज़ों में कैपेबल है। अब आप सोच रहे होगे मैं इन चीज़ों को क्यों बता रहा हूँ आपको। देखो होता क्या है, हम एक फ़ोन से, जैसे मैंने इस फ़ोन के बाद Redmi Note 10 पे स्विच करा, कुछ तो रीज़न होगा, कुछ चीज़ तो होती हैं जिसकी वजह से हम एक फ़ोन से दूसरे पे स्विच कर रहे होते हैं। और इस फ़ोन को पुराना कहने का रीज़न देखो एक ही है, सपोज़ इसमें ना जो चिप है और जो इसका मदरबोर्ड है वो चेंज हो जाए, तो जो हार्डवेयर लेवल पे जो स्पीड है ना, आप उस स्पीड को थोड़ा साइड रख के चीज़ें देखें तो ऐप्स से लेके हर चीज़ सॉफ्टवेयर वाइज अगर सपोर्ट कर जाते हैं इस फ़ोन में, तो मुझे नहीं लगता इस फ़ोन को मुझे चेंज करना चाहिए। हाँ, अगर अगर आप ऐसे सोचें नॉर्मल यूजेस से थोड़ा सा प्रो, थोड़ा सा और ऊपर, तो इस फ़ोन में जो कैमरा है वो अच्छा है, लेकिन इतना प्रो लेवल का नहीं है, ठीक। तो उसके लिए फिर मैं इस टाइप के फ़ोन जो कि बड़े फ़ोन्स हैं, फ्लैगशिप फ़ोन्स हैं, उस पर जाऊंगा, या फिर अगर इतना ये फ़ोन थोड़े से महंगे ही हैं तो फिर मैं सीधा कैमरे पे स्विच कर जाऊंगा, लेकिन अगर मुझे फ़ोन में चाहिए तब मैं उस पर स्विच करूँगा, ठीक। नेक्स्ट सॉफ्टवेयर का जैसे मैंने आपको बता दिया, अगर इस फ़ोन का जो चिप है वो चेंज हो जाता तो हम स्विच नहीं करते, लेकिन क्योंकि फ़ोन में ऐसी चीज़ आज तक बननी ही है कि फ़ोन में चिप, सीपीयू चिप आप ओनली चेंज करें, फिर ओनली सिर्फ आप मदरबोर्ड को भी चेंज करें और सारा सिस्टम वही रहे, तो हमें पूरा फ़ोन स्विच करना पड़ता है। तो इसमें कुछ ऐप्स हैं जो कि शायद अभी के टाइम में जो बहुत ज़्यादा है, ये बिल्कुल रेयर ऐप्स है, बिल्कुल एकदम एआई वाली ऐप है, तो इस टाइप की ऐप शायद नहीं चल पाए, क्योंकि दो रीज़न, पहला सॉफ्टवेयर सपोर्ट, दूसरा कि इसका जो सीपीयू चिप है अब उतना कैपेबल नहीं है, मतलब हैवी ऐप्स के लिए। नॉर्मल ऐप्स तो आप अभी भी इंस्टॉल कर लो, बिल्कुल स्मूथली चल जाएगी। और अभी भी मैं इसको कुछ कुछ चीज़ों के लिए यूज़ करता भी हूँ, तो देखो काफ़ी सारे जो ऐप्स इसमें इंस्टॉल भी हैं, ठीक, अच्छे से काम कर जाता है। डिस्प्ले प्रॉपर वर्किंग है, सब कुछ प्रॉपर वर्किंग है इस फ़ोन में, ठीक।
अब होता क्या है कि अगर इस फ़ोन में अगर आप यूट्यूब से लेके और चीज़ चलाना चाहें, इंस्टाग्राम चलाना चाहें, सब कुछ चल जाता है। कुछ कुछ ऐप्स है जैसे बिल्कुल वो वहाँ पे सपोर्टेड नहीं होगी। और अब सोचो एक सॉफ्टवेयर कंपनी का जो मीडिया कंपनी है या फिर जो ऐप्स बनाती है, सब चाहेंगे कि अब उनको जो ऐप्स है वो सभी फ़ोन्स पे इंस्टॉल रहे। और जितने भी फ़ोन यूज़र्स हैं, मैं बता रहा हूँ मेजोरिटी ऑफ फ़ोन यूज़र्स अपना फ़ोन तीन साल तक चेंज करते ही नहीं हैं। और कुछ कुछ सात आठ साल छः साल उसके बाद भी चलाते ही रहते हैं, यूज़ करते रहते हैं, बिकॉज़ फ़ोन में कुछ ऐसा खास नहीं होता तो प्रॉब्लम नहीं होता तो चलाते रहते हैं। Because majority of peoples ninety percent ninety eighty percent peoples के लिए ना फ़ोन एक जस्ट फ़ोन है और थोड़े छोटे मोटे कामों के लिए, फ़ोटो कैमरा के लिए यूज़ के लिए होता है। किसी को यहाँ पे ये नहीं पड़ा कितना मेगा पिक्सल कैमरा है, बस उनका फ़ोटो अच्छा आना चाहिए, काम हो जाना चाहिए। किसी को प्रोसेसर से लेने का मतलब नहीं है, ठीक। लेकिन कुछ होता है जैसे थर्टी परसेंट, टेन परसेंट या आप बोल रहे हो आप ट्वेंटी परसेंट पीपल्स जिनको सही में पता होता है वैल्यू फ़ोन की, तो वहाँ पे बात आती है फिर इस टाइप के बड़े फ़ोन्स क्या आपको लेना चाहिए, तो बड़े फ़ोन में स्पेंड करना चाहिए, ठीक। तो जस्ट एक कुछ चीज़ें कि आपको ये जो पुराना फ़ोन जो भी आप यूज़ कर रहे हो, एक्स जो जो भी आपके पास फ़ोन है उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर हम यहाँ पे बात करें सी पी यू चिप आज भी इसका कैपेबल है, आज भी आप इस पर गेम चला सकते हैं, ठीक है। और आज भी ये फ़ोन काम कर सकता है, कॉलिंग सब चीज़ें हो सकती हैं। तो फिर ये इसका जो प्रोसेसर I think तीन सौ उनतालीस, तीन सौ पैंतालीस, पैंतीस ऐसे कुछ है। तो ये प्रोसेसर है अभी दस साल तक अभी भी फुल फुल वर्किंग तो नहीं कहूँगा, नाइन्टी परसेंट वर्किंग कंडीशन में बिल्कुल सही काम कर जाते हैं, सब चीज़ें ऐप्स सब चल जाते हैं। सेम ऐप्स जो इसमें चल रहे हैं वही ऐप्स मैं इसमें यूज़ करता हूँ, ठीक। तो अभी जस्ट सोचो छोटा, इतना छोटा प्रोसेसर है, फोर फोर चार सौ कुछ स्नैपड्रैगन कुछ होगा वो, ठीक है। तो वो प्रोसेसर जो आपके इस फ़ोन को दस साल तक चला सकता है, दस साल तक इस टाइप वर्किंग में, ये मार्शमेलो वैसे मैं बता दूँ सॉफ्टवेयर में ये मार्शमेलो है फ़ोन, तो दस साल तक ये फ़ोन जो है ना अगर वर्किंग में रह सकता है, अच्छे से काम कर सकता है, आज भी अच्छे से यूज़ करे तो चल जाता है। तो फिर ये जो अभी अभी जस्ट एक साल हुआ है, एक शायद से डेढ़ साल से अब दो साल होने वाला होगा, क्योंकि फरवरी 2023 में रिलीज़ हुआ था, तो दो साल होने वाला होगा रिलीज़ को, तो रिलीज़ को दो साल होने वाला है। तो इस फ़ोन का जो प्रोसेसर है वो एट जेन टू प्रोसेसर है गाइस, और ये four N M four N M से थ्री एन एम ऐसे कुछ है इसमें। तो ये जो प्रोसेसर है ये कितना कैपेबल हो सकता है आज से दस साल, आप दस साल से और आगे सोच सकते हैं उस चीज़ के लिए। इस फ़ोन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, भले ही बहुत ज़्यादा एडवांस लेवल का नहीं, बट एटलीस्ट एक बेसिक लेवल का है जिसको आप डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हैं, कॉलिंग के लिए और फ़ोटोज़ के लिए, editing, basic notes, summarization, live text chat, transition, वो जो भी आप बात करना चाहें इस फ़ोन में डायरेक्ट लाइव टॉक कर सकते हैं। तो इतना अगर आज का जो प्रोसेसर ये कैपेबल है तो आप सोचो ये फ़ोन कितना आगे चल सकता है। And software support already company दे रहे हैं, चार साल प्रॉमिस्ड है, पा, पाँच साल के सिक्योरिटी अपडेट्स हैं या फिर पाँच साल ऐसे कुछ है, मतलब वाइस वर्सा। तो इतना कुछ चीज़ इस फ़ोन में अंदर पैक्ड है। और एक चीज़ और मैं बताऊँ, ये जो दोनों को फ़ोन का साइज़ है ना, ये दोनों का सेम ही लगता है, थोड़ा सा अंतर है। और दस साल में कितना या फिर नौ या आठ साल में कितना डिफरेंस आया कि टेक्नोलॉजी कहाँ से कहाँ पहुँच गया, मतलब समझो आप। तो फिर नो डाउट ये जो फ़ोन है बेस्ट है, ठीक। और कैमरा वाली बात करें तो हाँ, कैमरे के लिए मैंने ये फ़ोन बाय करा था। बाकी इसका जो फुल प्रो एंड कॉन्स हैं इस फ़ोन के, जो मैंने वीडियो एक बनाया था, तो वो वीडियो मैंने इस चीज़ इस फ़ोन की सारी चीज़ें बताई हैं। तो अगर आपको वो देखना है लेने से पहले अब तो वो आप ज़रूर से देखिएगा। हाँ, लेकिन आज के जितने ही फ़ोन्स आ रहे हैं, मैं कोई एक फ़ोन की बात नहीं कर रहा, कोई भी फ़ोन आप उठा लो, एक दो तीन साल पहले का भी उठाओगे। अब जैसे ये वो जो फ़ोन से जिससे मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ, दो हज़ार इक्कीस में रिलीज़ हुआ था समथिंग, दो हज़ार इक्कीस या बाईस में, दो हज़ार बीस में रिलीज़ हुआ था, दो शायद मैंने दो हज़ार इक्कीस के आसपास लिया था, ठीक, या बाईस के लिया होगा। तो चार साल तो नॉर्मल मान के चलो। अभी भी इसमें बहुत अच्छी चीज़ें हैं। और मैं कह रहा हूँ अगर मैं यूज़ को यूज़ करूँ तो अभी भी मैं इसको दस साल आठ साल यूज़ कर सकता हूँ। तो ये it depends on uses, it depends on कि आप उसमें कर क्या रहे हैं, क्या चला रहे हैं, ठीक है। तो फ़ोन आज के कोई भी उठा लो, दो एक दो साल पहले वाला, सब भी बेस्ट है, कोई भी अपने अपनी जगह सभी बेस्ट है। प्राइस पॉइंट पे कैमराज में ले लो, ठीक है, बहुत सही चीज़ें हैं। तो ये तो फिर guys Samsung S23 series and processor आप देखो तो यहाँ पे ना स्विचिंग का अगर आप सोच रहे हो तो पहली चीज़ मुझे लगता है जो है कि यह प्रोसेसर ही है, उसके बाद सब चीज़ें बदलती हैं। मतलब कैमरा तो फिर आपको सब में मिल ही जाएगा कहीं ना कहीं, लेकिन जो प्रोसेसर है वो बहुत अच्छा सपोर्ट आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये चीज़ है। तो फ़ोन बेस्ट है नो डाउट। इस, इसके अब मैं स्पेक्स नहीं बताने लग जाऊँ कि हाँ इसमें इसमें स्पेक्स है, ये चीज़ है, बट ओवरऑल देखूँ तो सारे काम आप बिल्कुल अच्छे से कर सकते हैं नो डाउट। और अगर आप सोचो बिल्कुल लेटेस्ट अभी का जस्ट चाहिए तो अभी के जस्ट लेटेस्ट में क्या प्रॉब्लम है, जो प्राइस है वो दस से बीस और मे बी तीस हज़ार प्लस एक्स्ट्रा आपको पे करना पड़ेगा।
और अगर आप दोनों के कंपैरिजन वाले वीडियो भी देखोगे अच्छे से तो ख़ास ऐसा बहुत बड़ा अंतर नहीं करती कंपनी, और एक साल में इतना डिफरेंस नहीं आता। जैसे मैंने बताया अभी इस फ़ोन को समथिंग समथिंग 2015 या 16 में, 15 में रिलीज़ हुआ था, 16 में ले लिया था, ठीक। तो एक साल का अंतर इसमें है। और रिलीज़ हुए से टाइम पे आप समझो नौ साल आसपास हो गए मेरे के यूज़ के लिए, शायद नौ या आठ साल तो आराम से हो गए, सात साल। तो ये फ़ोन अभी भी इतना कैपेबल है और ये फ़ोन जो है बहुत सारी चीज़ें करी हैं और काफ़ी सारी चीज़ें इससे अच्छे से हो गई हैं, बट इसका जो कुछ चीज़ नहीं है वही इसकी वजह से मैं चेंज कराया कि तो स्पीकर है लाउड नहीं है, प्रॉब्लम होता है वहीं बाहर है तो उस बिल्कुल पता नहीं चलेगा, बहुत कम आवाज़ है मतलब रियली। और डिस्प्ले के मामले में ये फ़ोन अभी भी बेस्ट है, कंटेंट वॉचिंग एकदम मस्त है। मतलब एलसीडी पैनल होने के बाद भी आपने सुना होगा कुछ कुछ फ़ोन्स में एलसीडी पैनल भी आता है तो वो बहुत बढ़िया आता है, वो इस फ़ोन में है। एमोलेड से थोड़ा सा कम बट है, अच्छा है। इसका डिस्प्ले सब चीज़ अभी भी वर्किंग है, यूज़र्स के ऊपर डिपेंडिंग है। और वही फ़ोन्स ना इतना वो भी नहीं होता है, मतलब इनमें कोई ऐसा ख़ास बढ़िया गड़बड़ी नहीं आता है, ठीक। बैटरी एक चीज़ है कि हाँ उसकी वजह से आपको फ़ोन चेंज करना पड़ जाए, बट अगर बैटरी अवेलेबल है तो देन आप बैटरी चेंज करवा यूज़, तो बेस्ट है आज के जितने भी फ़ोन्स आप लेना चाहें। और फिर ये Samsung S twenty three best है। S24 अगर आप लेना चाहते तो ऐसा कुछ खास बहुत बड़ा मेजर डिफरेंस नहीं है, क्योंकि एक पाँच साल आप मैक्सिमम लेके चलो, मिनिमम पाँच साल आप लेके चलो फ़ोन में या फिर किसी भी टेक्नोलॉजी में अच्छा एक ऐसा बदलाव देखने के लिए जहाँ पे आपको थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट नज़र आए कि हाँ सच में बदलाव है। अब सैमसंग का एस ट्वेंटी एस सीरीज़ उठा लो, उसमें एस ट्वेंटी से S24 में कितना बदलाव आया है ये आपको पता चल जाएगा, ठीक। तो पाँच साल का जो डिफरेंस है, पाँच सीरीज़ एक फ़ोन के पाँच बार रिलीज़, एक एक फ़ोन के पाँच बार रिन्यू मॉडल्स होते हैं, जैसे कि एस ट्वेंटी उसी का नेक्स्ट वर्जन आया एस ट्वेंटी वन, उसी का नेक्स्ट वर्जन S22, इस तरह से पांच वर्जन्स एक फ़ोन की जब निकलते हैं तब वहाँ पे एक टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट और हार्डवेयर लेवल पे भी एडवांसमेंट आपको दिखेगा। अब देखो कुछ चीज़ें हैं जैसे कि अब एस ट्वेंटी एस ट्वेंटी जो रिलीज़ हुआ था उसमें स्टोरेज कौन सा था, यू एफ एस टू होगा मे बी। फिर उसके बाद अभी यू एफ एस थ्री चल रहा था बीच में, थ्री पॉइंट वन वन टू ऐसे, अब यू एफ एस फोर है इस फ़ोन में, यू एफ एस फोर स्टोरेज। अभी इस फ़ोन में यू एफ एस टू हो सकता है, मे बी थ्री होगा, ऐसा कोई पता नहीं, बट टू तो होगा। आज से आठ साल सात साल यू एफ एस वन होगा मे बी, और मे बी ई एम सी कुछ करके आता है एक स्टोरेज टाइप एक और आता है यू एफ एस से, I don't know. तो मैंने फ़ोन के स्पेक्स में ज़्यादा ध्यान इसमें नहीं दिया, तो जस्ट फ़ोन लिया था। तो समझो पाँच साल एक सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर लेवल पे एडवांसमेंट होने के लिए लगते हैं टेक्नोलॉजी को।
तब जाके आप उसमें बड़ा डिफरेंस देख पाओगे। और बिल्कुल फुल लेटेस्ट में ना कुछ नहीं है, सिंपल आप बिल्कुल एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। जैसे आईफोन अभी रिलीज़ हुआ है, ठीक, आईफोन फिफ्टी स्टिल कैपेबल, जितना आईफोन सिक्स जो सिक्सटी है उसमें भी सेम चीज़। हाँ, कंपनी कहाँ पे अंतर कर देते हैं, एक कुछ बटन ऐड कर दिया, कुछ अभी सॉफ्टवेयर में एक कुछ नई चीज़ लेके आ गए, तो वहाँ पे ये चीज़ें चेंजेस कर देते हैं। हाँ, अगर आपको एक दो, एक या दो तीन मैक्सिमम मैं कहूँगा पाँच से छः फीचर्स होते हैं जो कि न्यू जनरेशन में ऐड हो जाते हैं। अगर आपको सही में वो काम के लगते हैं तो फिर आप लो, और अगर नहीं है स्टिल वो जो हार्डवेयर है वो आपके एक साल दो साल पुराने रिलीज़ वाले फ़ोन में भी अभी भी सेम ही वही है। होता क्या है कि जो फ़ोन्स नहीं बिक पाते, जिस फ़ोन का सीरीज़ बंद हो जाता है या फिर उसका आप कहो S23 अभी इसी फ़ोन का अगर सेलिंग लिंक ज़्यादा नहीं आएगा तो सेम हार्डवेयर को यूज़ करके थोड़ा सा चेंज करते हैं, थोड़ा सा डिज़ाइन चेंज करते हैं। आईफोन में ये चीज़ बहुत होती, तो वही सेम वो थोड़ा सा एक दो चीज़ें ऐड कर देते हैं सॉफ्टवेयर में और हार्डवेयर में भी कहीं ना कहीं भाई कंपनी है बनाने वाले तो इतना तो कर ही पाएंगे, चेंजेस करके उसी को रिन्यू करके बेच देते हैं। तो वहाँ पे आप सेलिंग पॉइंट समझो और यहाँ पे कस्टमर पॉइंट समझो कि कस्टमर को बस थोड़ा सा ही सही लेकिन बदलाव चाहिए, कंपनी को वही सेम प्रोडक्ट बेचना है लेकिन थोड़ा सा बदलाव करके बेच सकते हैं, तो बिल्कुल सेल, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। पुराने फ़ोन्स आज भी कैपेबल हैं और एक साल वाले फ़ोन एक साल अब बिल्कुल लेटेस्ट लेना है तो वो भी बिल्कुल सेम ही है, आपको थोड़ा सा पुराना हार्डवेयर ही देंगे। अभी आपने सुना होगा बीच में जो फ़ोन्स आ रहे थे एंड्रॉयड में, अभी भी होता है मे बी, जो सेम चिप है जो कि हीटिंग वीटिंग इशू, जैसे ट्रिपल एट एक प्रोसेसर आता है स्नैपड्रैगन का, तो वो एक प्रोसेसर थोड़ा सा स्टेबल नहीं था। मतलब वो एक अपनी जनरेशन में एक ऐसा प्रोसेसर आया था अभी जो कि बेस्ट लगता, मतलब ये फ़ोन ये ये जो ये जिस भी फ़ोन में डलेगा ये अच्छी परफॉर्मेंस देगा, लेकिन अपने कुछ बग्स होते हैं न्यू एडेप्टेशन के। फिर उसके बाद जो भी एक प्रोसेसर आया एट जेन वन आया या फिर एट जेन टू आया, एट जेन टू बेट जो प्रोसेसर है ये काफ़ी स्टेबल बताया जाता है। अब थ्री आ चुका है, थ्री अभी भी फ़ोन्स में अभी रिलीज़ होना हुआ होगा, ठीक। तो ऐसे कुछ चीज़ें हैं, तो धीरे धीरे जो है चेंजेस आएंगे। प्रोसेसर्स को ले लो आप, चाहे सॉफ्टवेयर को ले लो, सॉफ्टवेयर में नया यूआई आ गया तो भाई वो पहले आपको स्टेबल वर्जन दे देंगे, फिर न्यू फीचर्स के नाम पे आपको थोड़ा से बग दे देंगे, फिर उसको सही करते रहेंगे, जस्ट लूप, ठीक। तो फ़ोन जैसे मैंने आपको बताया, I hope आपको सब चीज़ समझ आई होगी। अलग अलग चीज़ों को देखिए फ़ोन में और उसके बाद डिसाइड कीजिए क्या आपको फ़ोन लेना चाहिए और बेस्ट कौन सा है, ये भी आपको समझ आ जाएगा। फ्यूचरिस्टिक बिल्कुल लेटेस्ट, लेटेस्ट को कोई नहीं है, मतलब वहाँ पे आप एक्स्ट्रा पे करो, पे करो है वहीं, ठीक। तो ये था आज का वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.